बच्चों को मुसीबत से बचाने के लिए मा किसी भी हद तक जा सकती है फिर चाहे बात इंसान की हो या जानवर की मा तो मा होती है सोशल मीडिया पर इन दिनो एक ऐसा ही वीडियो सामने आया है जिसमें मादा जेबरा अपने बच्चों को बचाने के लिए सेरनी से भिड़ जाती है जेबरा मा जान की परवान करते हुए इस कदर सेरनी से लड़ती है कि शेरनी को हार माननी पड़ती है और अपने शिकार से हाथ धोना पड़ता है सोशल मीडिया पर हमें जानवर की लड़ाई के कही सारे वीडियो देखने को मिल जाते है शेर को जंगल का राजा इसलिए का आ जाता है क्योंकि उसके सामने दुनिया के हर जानवर की हालत खराब हो जाती है लेकिन आज हम आपको एक ऐसा वीडियो दिखाने जा रहे है जिसमें एक वैस ने जंगल के राजा की हालत खराब कर दी इस वाइरल वीडियो में एक बबबर सेर एक भैस का शिकार करने आता है हाला कि वो भैसा उस बबबर सेर पर ही कहर बनकर तूट पड़ता है भैसा अपने सिंग से जंगल के राजा को उटा उटा कर पटकने लगता है बैसा सेर को ऐसे पटकता है जैसे वो कोई फुटबॉल हो वीडियो देखकर आपको यकिन ही नहीं होगा कि बैसा जिसे अपने सिंग से उचल रहा है असल में वो जंगल का राजाई है वीडियो के अंत में आप देख सकते है कि सेर पूरी तरह से पस्त हो चुका है उसके शेरिल से खुन ही खुन निकल रहा है इसके बाद ऐसा लगता है कि मानूर जंगल के राजा ने हार मान ली हो हाला कि वो अंत में भैसे को अपने पंजों से जकडने की कोशिस करता है लेकिन काफी खुन बे जाने की वज़े से उसकी पकड़ कमजोर पड़ जाती है और वही दम तोड़ देता है यकिनन आपने जंगल के राजा और बैसे की लड़ाई का खुन खा वीडियो पहले कभी देखा होगा दोस्तो आज तक आपने नन्नी गिलेरी को टेड़ पर चड़ते देखा होगा पर क्या आपने गिलेरी को फाइट करते देखा है यकिनन आप दंग रहे जाएंगे यह लड़ाई कोई चोटे मुटे चुवे के साथ नहीं बलकि एक जरीले साप के साथ है नन्नी गिलेरी और जरीले साप के बीच लड़ाई का ये वीडियो इंटरनेट पर वाइरल हो रहा है इस वीडियो में गिलेरी इस तरह कूट कूट के साप को मारती है कि बिचरे साप के पचीने छूट जाते है दरसल ये साब गिलेरी के मासुम बच्चों को अपना भोजन बनने आया था पर अब तो ऐसा लगता है कि जिन्दगे में किसी मा से पंगदा नहीं लेगा मा तो मा होती है इस वीडियो में समझा जाएगा कि बच्चों पर आने वाली बड़ी से बड़ी मुसिबत पर मा क्या कुछ कर सकती है दोस्तो अगले इस क्लिप में महिना पक्षी के बच्चों को एक नई बल्कि दो कव्वे ब्रेकफास्ट बनने की कोशिश करते है कोशिश क्या ये तो अल्मौश प्लान में सकसेस ही होते है फिर क्या मैना मा बीच में आठ अपकती है और तब तक कवों से लड़ती है जब तक दोनों हार नहीं मानते और अंत में ये मा अपने बच्चों को बचाने में सकसेस हो जाती है इस मा के बहादूरी के लिए एक लाइक तो बनता ही है साप एक ऐसा जीव होता है जिसे देखते ही अधिकतर लोगों के रोंग्टे खड़े हो जाते है हाला कि कई लोग ऐसे भी होते है जिने साप से बिल्कुल डर नहीं लगता अब जो साप का वीडियो सामने आया है वो काफी डरावना है वीडियो में देखा जा सकता है कि एक साप और मुर्गी आमने सामने है दोनों एक दूसरे की तरफ देख रहे है और फिर दोनों एक दूसरे पर हमला करते है साप के हमले का वीडियो तो आपने खूब देखा होगा लेकिन मुर्गी को ऐसा करते हुए कभी नहीं देखा होगा जो वीडियो में दिखाई दे रहा है ये जरीला साप इस मुर्गी के बच्चों को डिनर करने आया था फिर क्या मुर्गी ने बच्चों के खाती जान की बाजी लगा दी और अपने दमदार पंजों से साब को अच्छा सबक सिकाया साब भाईया अगले बार दुनिया से पंगा लेना मगर एक मा से नहीं तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक करें एम करते हैं सो लाइक का और चैनल पर नए है तो सब्सक्राइब जरूर करें मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में